अच्छा मुजीब साहब बताइए जो आज आप यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है आपने आ, आपकी पार्टी के कुछ मेम्बरान जो है उन्होंने अपनी party join की है तो क्या कहेंगे इस पर आप?
जहाँ तक ज्वाइनिंग का ताल्लुक है, ये एक डेमोक्रेटिक राइट है, कोई भी कोई भी पार्टी से कहीं भी जा सकता है, ऐसी बात नहीं है, तो उसमें हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। लेकिन सवाल है उनकी मेंबरशिप का, जो उन्होंने इंडियन नेशनल Congress के मैंडेट से election लड़ा है और वो काउंसलर बने हैं। जहाँ तक म्यूनसिपल कमेटी एक्ट का, जो म्यूनसिपल एक्ट का ताल्लुक है, म्यूनसिपल एक्ट 2000 और सेक्शन 18 का ताल्लुक है, according to that act and section, वो अभी भी इस वक्त भी वो लोग इंडियन नेशनल Congress के मेंबर हैं, इलेक्टेड मेंबर हैं। तो इसलिए आ, इसमें कोई दो राय नहीं कि वो लोग जो चले गए हैं, पार्टी उन्होंने ज्वाइन की है, हमें उससे कोई गरज नहीं। लेकिन जहाँ तक मेंबरशिप का ताल्लुक है तो वो मेंबरशिप को साथ नहीं ले सकते हैं। उसमें हमने आज आज के दिन हमने एक उन पे एक विप जारी किया पार्टी की तरफ से, और विप की जहाँ तक हमने जो जितने भी कंसर्न अथॉरिटीज़ थे, चाहे इसमें चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर है जम्मू कश्मीर यूटी का, चाहे डिप्टी कमिश्नर डोडा है, चाहे डायरेक्टर लोक urban local bodies, even ADC Bhaderwah are या executive officer municipal committee Bhaderwah. उसके अलावा हमने जो भी हमारे लीडर साहिबान हैं, चाहे आज़ाद साहब हैं, चाहे हमारे पार्टी के प्रेसिडेंट है, हमारे जनरल सेक्रेटरी, सबको हमने इन्फॉर्म कर दिया कि ये लोग जो चले गए हमने इन पे एक विप जारी की है। तो हमारा यही है, हमारी यही रिक्वेस्ट है और कानून भी यही बोलता है कि ये लोग या तो ये खुद रिज़ाइन करे उस मेंबरशिप से जिससे ये इलेक्ट हुए हैं और काउंसलर बने हैं, या तो ये खुद रिज़ाइन करे या अथॉरिटीज़ उनको डिस्क्वालीफाई करे।
सर बताइए क्या वजूहात रही जो आपके जो छः मेंबर थे काउंसलर थे भद्रवाह म्यूनसिपैलिटी के अंदर उसमें से चार लोग भाग गए तो क्या कोई पार्टी में अनबन थी क्या मसला था क्यों ये लोग आपकी पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में चले गए?
नासिर साहब, इसमें ऐसा है कि कोई पर्सनल ग्रजेस नहीं थी, कोई किसी का पर्सनल नहीं है। 2018 में म्यूनसिपल चुनाव हुए भद्रवाह में, पार्टी ने इनको मैंडेट दिए, उसके पार्ट उसके बाद पार्टी ने हतुल विसा कोशिश की, कम से कम 1300-1400 घरों में गए, हमने डोर टू डोर कंपेनिंग की इनके लिए। इवन कि कई वार्ड्स में इंडिपेंडेंट कैंडिडेट खड़े हुए थे, उनको हमने बिठाया। और जहां तक भी पार्टी के लोग, चाहे सीनियर लोग हैं, जूनियर हैं, सब ने हतुल विसा कोशिश की। हाँ, हम ये नहीं कहते कि सिर्फ हमने ही काम किया, इनका अपना भी एक असर रसूख था। तो उसके बाद ये जब ये कामयाब हो गए तो हर वक्त हमने उनको उसी नज़रिए से देखा, भाई इस वक्त हमारे ये म्यूनसिपल काउंसलर्स हैं।
लेकिन अब इन्होंने डिसीव किया पार्टी को और ये पार्टी से चले गए और इन्होंने कोई दूसरी party join की तो बस इतना ही इधर तक हमें मालूम है, बाकी हमें ज़्यादा मालूम नहीं, ना हमारा कोई पर्सनल इनके साथ नहीं है, ऐसी बात नहीं है।
अच्छा मुझे सब बताइए कि हमने देखा कि पहले भी जो कमेटी बनी बीजेपी के साथ ही बनी, फिर अब जो है बीजेपी ने सपोर्ट वापस ली, अब जो है अपनी पार्टी के जो जिनकी नई ज्वाइनिंग है वो भी बीजेपी के साथ जा रहे हैं, तो क्या समझ सकते हैं हम, क्या आपका भी कोई ऐसा इरादा है? क्योंकि यहाँ पर हमने देखा कि बीजेपी को सब लोग प्रेफर कर रहे हैं सत्ता में आने के लिए, क्या Congress भी कभी ऐसा करने वाली है इन फ्यूचर? अभी बताइए सर।
देखें, जहाँ तक Congress का ताल्लुक है, इंडियन नेशनल Congress सबसे बड़ी जमात और सबसे पुरानी जमात है जिन्होंने हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाई है, एक सेकुलर जमात है। तो एटलीस्ट मुझे इतना पता है कि कम से कम चाहे जो लोग चले गए भारतीय जनता पार्टी के साथ, हमें तो उससे गर्ज नहीं, लेकिन कम से कम Congress पार्टी सेकुलर फोर्सेस के साथ चलेगी, कम्युनल फोर्सेस के साथ कभी नहीं जाएगी।
ठीक। अच्छा तो मुजीब साहब हमें बताइए, ओवरऑल आप किस नज़र से देख रहे हैं पूरे इंडिया में कैसी सरकार चल रही है, क्या लगता है आपको, क्या देश किस तरफ जा रहा है?
देखिए, इस वक्त जहाँ तक देश का ताल्लुक है, मैं आपको इतना बना, बताना चाहता हूँ कि इस वक्त टोटल इकोनॉमिक क्राइसिस चल रही है ऑल ओवर इंडिया में। इस यहाँ के हालात आप देखिए, पहले तो रिसेशन की रिसेशन की ओर हम लोग जा रहे थे, अब तो हम टोटल इकोनॉमिकल डिप्रेशन की ओर ओर जा रहे हैं। यहाँ के इस वक्त के हालात देखिए, एक जो इकोनॉमिकल डिप्रेशन है एक विजिबल है ये। आप आप जीडीए पकड़े, आप ये हमारा जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ पकड़े, आप हमारी एम्प्लॉयमेंट पकड़े, आप हमारा जितना ये रिटेल, जितना हमारा होलसेल है, जितना भी बिजनेस है, इस वक्त सब लोग परेशान है, सब सफरर है। तो उस नज़रे से अगर आप देखेंगे कि इस वक्त जो हालात हैं, देखिए मैं आपको बताऊंगा कि 2014 से पहले जो हमारी इकॉनमी थी वो इस वक्त यहाँ नहीं है। तो जहां तक उनके जो कई स्लोगन आ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी ने जो कई स्लोगन दिए, इन्होंने बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का भी स्लोगन दिया, लेकिन this is simply eye wash. अगर आप देखेंगे कि 2014 के बाद हजारों केसेस हुए हैं, रेप केसेस, डाउरी केसेस और डोमेस्टिक वायलेंस, वुमेन फॉक के फॉल के खिलाफ, औरतों के खिलाफ। और वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ क्या है, हमें उस स्लोगन की समझ नहीं आती है। जहां तक हमारे इंडिया की इंडियन पॉपुलेशन जो है, हिंदुस्तान की जो पॉपुलेशन है, आप देखिए 2014 से पहले हमारी जो पॉपुलेशन जो थी वो 30 परसेंट, सिर्फ 30 परसेंट जो थी वो बिलो पॉवर्टी लाइन थी। लेकिन 2014 के बाद आज का आप सेंसस देखिए, इस वक्त 70 परसेंट लोग जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो बिलो पॉवर्टी लाइन है। कहां 30 परसेंट और कहां 70 परसेंट। तो ये लोग क्या देश को सुधारेंगे?
मुझे सब क्या समझते हैं, अगर जो जो इनको मेंबरशिप से निकाल दिया जाएगा डिज़ॉल्व हो जाएगी तो आप क्या चाहते हैं? फ्रेश election होने चाहिए म्यूनसिपल कमेटी भद्रवाह में?
बिल्कुल बिल्कुल, इन वार्डों में जिस जिन वार्डों से ये लोग भाग गए हैं, हम चाहते हैं कि यहाँ फ्रेश election हो जाए और नए चेहरे सामने आ जाए और इनको पता लग जाएगा कि लोग किन के साथ हैं और वहाँ क्लियर हो जाएगा कि लोग किन के साथ हैं। मैं नहीं बोलता हूँ कि लोग हमारे साथ हैं, लेकिन क्लियर हो जाएगा कि लोगों ने किन को वोट देना है।
जी। तो क्या समझते हैं आप जो इन लोगों को जो है Congress ने ticket दिया था, Congress की ticket पे ये, क्योंकि लोग Congress के साथ जुड़े थे, तभी जो है Congress जो है single largest party Bhaderwah town में उभरी थी, छः सीटें थी। तो क्या लगता है आपको इन लोगों ने जो है कहीं ना कहीं लोगों के साथ विश्वासघात किया और Congress पार्टी के साथ विश्वास विश्वासघात किया, तो आप क्या कहेंगे इस बारे में?
देख, जहाँ तक विश्वासघात का ताल्लुक है आ, पार्टी के साथ हो हुआ ही, लेकिन लोग भी इस वक्त चर्चा कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। जिन लोगों ने इनको भरपूर सपोर्ट की है इन, तो वो लोग इस वक्त चर्चा कर रहे हैं। वो इस वक्त बड़ा अफसोस है लोगों को कि भैया हमने जो किया था, हमने क्या देखा, क्या हुआ, हमने जो किया हुआ क्या आगे। तो ये, ये है, लोगों को इस चीज़ की बड़ी चिंता है कि ये जो हुआ है सो गलत हुआ है।